नमस्कार दोस्तों, Apical Agri academy के यूट्यूब चैनल में एक बार पुनः आपका स्वागत है। साथियों, आज फिर जो तीसरा लेक्चर है ये मैं हॉर्टिकल्चर की एग्ज़ाम में पूछे गए जो क्वेश्चन है उनको लेकर के आपके सामने आया हूँ। और यहाँ पर हमारा मकसद एक ही है कि किस प्रकार से हॉर्टिकल्चर की एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनका पैटर्न क्या होता है, उनका लेवल क्या होता है और किस प्रकार से सिलेबस को यहाँ पर कवर किया जाता है। तो आइए हम बात करेंगे कि हॉर्टिकल्चर की एग्ज़ाम जो कि अभी आने वाली है RHEO, उसको फोकस करके हम लोग क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं ताकि आप लोग अपना आकलन कर सकें। और हम शुरुआत करेंगे आज के क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन है साथियों, commercial method of the propagation in guava. Guava यानी अमरूद, और अमरूद के अंदर प्रसारण की व्यावसायिक विधि का नाम पूछा हुआ है। Commercial method of the propagation in guava, अमरूद में व्यावसायिक प्रसारण की विधि कौन सी है? और इनार्चिंग, स्टूलिंग, एयर लेयरिंग और कोई नहीं। साथियों, वैसे अगर देखा जाए तो अमरूद में आ, हम लोगों ने पढ़ा है कि एयर लेयरिंग या गूटी जो होती है वो प्रसारण की विधि जो है वो प्रचलित है, लेकिन जब यहाँ पर ऑप्शन में स्टूलिंग भी दे रखा है तो हमारा जो आंसर होगा वो पहले स्टूलिंग होगा। और आपको भी इस बात का ध्यान रखना है कि एग्जाम में यदि ऐसा क्वेश्चन आता है कि अमरूद में प्रसारण की व्यावसायिक विधि कौन सी है और यदि वहाँ पर स्टूलिंग दे रखा है तो पहले हमें स्टूलिंग लगाना है, और यदि वहाँ पर स्टूलिंग ऑप्शन में नहीं है फिर हम लोग एयर लेयरिंग या हवाई दाब कलम, जिसको गूटी भी कहते हैं, जिसको मार्केटेज भी कहते हैं, चाइनीज लेयरिंग भी कहते हैं, पोर्ट लेयरिंग भी कहते हैं, ये हम लोग लगा सकते हैं। लेकिन अगर एयर लेयरिंग और स्टूलिंग दोनों ऑप्शन में है तो पहले हमारा जो आंसर आएगा वो स्टूलिंग आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, seedless variety of the mango यानी आम की बीज रहित किस्म कौन सी है? पहली बात तो ये कि आम के अंदर सीडलेस वैरायटी की बात करें या फिर ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि आम की वो कौन सी वैरायटी है जिसका सीड बहुत छोटा होता है, ऐसे भी पूछा जा सकता है यहाँ पर। और सीडलेस वैरायटी की हम बात करें, ऑप्शन में अल्फांजो, आम्रपाली, मल्लिका और सिंधु। तो साथियों, सिंधु को हम लोग सीडलेस मैंगो कहते हैं, बीज रहित किस्म, या इसका जो सीड होता है वो बहुत छोटा होता है, पल्प बहुत ज़्यादा निकलता है, तो सिंधु को हम लोग सीडलेस मैंगो कह सकते हैं। और आपकी एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि जो सिंधु है उसमें सीडलेसनेस यानी कि बीज नहीं बनने का क्या कारण है, उसका बीज बहुत छोटा होता है, उसका कारण क्या है? तो आपको ध्यान रखना है कि सिंधु वैरायटी में सीडलेसनेस का कारण है स्टर्नोस्पर्मोकार्पी। तो स्टर्नोस्पर्मोकार्पी की वजह से वहां पर सीड का जो साइज है वो बहुत छोटा हो जाता है, इसलिए सिंधु को seedless variety of the mango कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जूस परसेंटेज इन जेली।
जेली की हम बात करेंगे, जेली जो कि अमरूद के फलों से बनाई जाती है और <clears throat> जेली को बनाने के लिए जब अमरूद का जो फल है उसका जो जलीय रस लिया जाता है, एक्वाटिक सॉल्यूशन जो लिया जाता है, अमरूद के फलों का जो जलीय रस होता है उसमें रस की मात्रा कितने प्रतिशत होती है, तो जेली के अंदर जूस परसेंटेज की हम बात करें तो 45% जो है वो होता है। तो रस की मात्रा जेली के अंदर 45% होती है, जबकि हम बात करें कि जेली का टीएसएस कितना होता है, ऐसा यदि एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो 65 जो है वो उसका टीएसएस होता है। और यहाँ पर जूस परसेंटेज की बात करें तो 45% जो है वो जूस परसेंटेज जेली में होता है। फिर हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, और अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, उसकी हम बात करें तो क्वेश्चन है दोस्तों bunchy top, bunchy top is caused by the virus. Bunchy top जो है ये कौन से वायरस के द्वारा होता है? एक्चुअल में दोस्तों अगर ये क्वेश्चन देखा जाए तो थोड़ा सा इसमें करेक्शन होना चाहिए। क्वेश्चन ये होना चाहिए कि जो बंची टॉप वायरस है उसका वेक्टर का नाम यहाँ पर होना चाहिए कि बंची टॉप जो वायरस है उसका वेक्टर कौन है। केले में बंची टॉप को हम लोग केबेज टॉप भी कहते हैं, है ना, और वो एक वायरस से होने वाली बीमारी है और उसका जो वेक्टर है वो एक एफिड होता है, माहू होता है। तो क्वेश्चन यहाँ पर यह बनना चाहिए कि बंची टॉप जो वायरस है उसका वेक्टर कौन है, उसको फैलाने का काम कौन करता है। तो बंची टॉप वायरस को फैलाने का काम एफिड करता है और एफिड का जो साइंटिफिक नेम है वो यहाँ पर हमें देखना है। तो जो पेंटालोनिया, पेंटालोनिया निग्रोनर्वोसा ये जो है ये एफिड का साइंटिफिक नेम है और ये जो एफिड होता है ये बंची टॉप वाले वायरस को फैलाने का काम करता है। तो यहाँ पर बंची टॉप वायरस के लिए कई बार एग्जाम में बीबीटीवी भी आ जाता है कि बीबीटीवी का वेक्टर कौन है। बीबीटीवी मतलब क्या है? Banana bunchy top virus BBTV, और इसका वेक्टर कौन है? तो एफिड यानी कि माहू जो है वो इसका वेक्टर होता है। और एफिड का साइंटिफिक नेम क्या है? हम बोलेंगे पेंटालोनिया निग्रोनर्वोसा जो है वो उस एफिड का साइंटिफिक नेम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़े और अगला जो क्वेश्चन है question number fifth, which of the following fruit type is selected for jelly. Jelly बनाने के लिए अभी जेली के ऊपर एक क्वेश्चन आया था जहां हम लोगों ने जूस के परसेंटेज की बात की थी। यहाँ एक क्वेश्चन आया हुआ है कि जेली बनाने के लिए किस प्रकार के फल का इस्तेमाल किया जाता है। राइप यानी कि पका हुआ फल, अनराइप यानी कि कच्चा फल, फर्मी राइप यानी कि अध पका या ओवर राइप। तो दोस्तों जेली बनाने के लिए अध पका या फर्मी राइप जो फ्रूट होता है उसका इस्तेमाल किया जाता है। और सबसे बेस्ट यदि हम फ्रूट की बात करें तो जो गुआवा होता है, अमरूद, वो सबसे अच्छा फल माना जाता है और जेली बनाने के लिए एक्वाटिक सॉल्यूशन या जलीय रस जो है वो लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following micronutrient is responsible for the tomato cracking? टमाटर में फटने का कारण कौन सा सूक्ष्म तत्व होता है? माइक्रो एलिमेंट जो है उनमें से यहाँ बोरोन भी दिया है, सल्फर भी दिया है, कैल्शियम और जिंक। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि माइक्रो न्यूट्रिएंट की हम बात करें तो यहाँ पर सिर्फ बोरोन और जिंक ये दो माइक्रो न्यूट्रिएंट है, बाकी कैल्शियम और सल्फर को हम लोग माइक्रो न्यूट्रिएंट नहीं बोलेंगे। तो जो नए छात्र हैं जिन्होंने इस क्वेश्चन को बहुत डीप में अगर नहीं पढ़ा है और कई लोग कई बार स्टूडेंट तुक्का लगा देता है, तो आप लॉजिक लगाना यहाँ पर कि माइक्रो न्यूट्रिएंट की बात की है तो यहाँ पर बी और सी तो आ ही नहीं सकते वैसे भी, चूंकि ये माइक्रो न्यूट्रिएंट तो है ही नहीं। अब यहाँ पर हमारा ऑप्शन बचा हुआ ए और डी, बोरोन और जिंक। और फ्रूट क्रैकिंग की बात करें, फलों के फटने का कारण होता है बोरान की कमी। बोरोन की जो डिफिशियंसी होती है उसकी वजह से फ्रूट क्रैकिंग होती है। तो यहाँ पर आंसर आएगा कि टमाटर के फलों का फटने का जो कारण है वो बोरान की कमी है। और एक बात मैं आपको और बता दूं कि सूक्ष्म तत्व के अलावा भी कभी-कभी टमाटर के फल फट जाते हैं। उसका कारण होता है कि लंबे सुखाई काल के बाद अचानक यदि सिंचाई कर दी जाती है, यानी कि irrigation after the long spell, long spell के बाद में भी सडनली हम लोग इरिगेशन कर देते हैं तो वहाँ पर भी फल जो है वो फट जाते हैं। तो टमाटर के फलों में फटने के दो कारण हो सकते हैं, लंबे सुखाई काल के बाद में सिंचाई कर देना या फिर बोरान की कमी हो जाना। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम देखते हैं कि हॉर्टिकल्चर की एग्जाम में और किस प्रकार के क्वेश्चन आए हुए हैं। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये जो सारे क्वेश्चन हैं ये हॉर्टिकल्चर की एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। हॉर्टिकल्चर के डिपार्टमेंट के लिए जो अलग-अलग एग्जाम आयोजित की जाती है उसी के क्वेश्चन पर मैं यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ। क्वेश्चन है दोस्तों, spongy tissue is due to, spongy ऊतक का क्या कारण है? स्पॉन्जी टिश्यू जो कि मैंगो का एक डिसऑर्डर है, आम की एक व्याधि है, और आम की जो अल्फांजो वैरायटी होती है, most popular variety for the exporting, यानी कि निर्यात करने के हिसाब से जो आम की सबसे अच्छी किस्म है अल्फांजो, उसमें ये समस्या होती है स्पॉन्जी टिश्यू। और वो क्या है? वो एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर यानी कि एक दैहिक विकार है। फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर यह है ना, ये फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर, इसको हम लोग दैहिक विकार या शारीरिक विकार कहते हैं। और आपको ध्यान रखना है कि ये अल्फांजो जो वैरायटी होती है उसमें सबसे अधिक ये समस्या पाई जाती है। तो हम कह सकते हैं कि Alphonso variety is the most susceptible for the spongy tissue, यानी स्पॉन्जी टिश्यू के लिए अल्फांजो जो किस्म है वो सबसे अधिक संवेदनशील होती है। जबकि हम बात करें कि रत्ना जो किस्म है, रत्ना, वो इसके लिए रेसिस्टेंट वैरायटी है, प्रतिरोधी किस्म है, या हम ये कह सकते हैं कि वो सारे हाइब्रिड वैरायटियां जिनमें अल्फांजो को एज ए पेरेंट लिया गया है, वो सारी हाइब्रिड वैरायटियां मैंगो की जिसमें अल्फांजो एज ए पेरेंट जनक के रूप में इस्तेमाल किया गया है, वो सारी की सारी वैरायटियां जो है वो यहाँ पर स्पॉन्जी टिश्यू से फ्री होती है। फॉर एग्जाम्पल हम बात करें अर्कापोनित, अब अर्कापोनित जो वैरायटी है उसके पेरेंट्स में अल्फांजो आता है, तो अल्फांजो से अगर हम बात करें कि क्रॉसिंग करवा करके कोई नई वैरायटी डेवलप कर रखी है तो उसके अंदर भी स्पॉन्जी टिश्यू जो समस्या है वो नहीं आएगी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की हम बात करें और अगला क्वेश्चन है लीडिंग पोटैटो प्रोड्यूसिंग स्टेट, यानी कि सबसे अधिक आलू का उत्पादन कौन से राज्य में होता है। ये क्वेश्चन पहले वाले पेपर में हम लोग डिस्कस कर चुके ऑलरेडी, फिर से क्वेश्चन आया हुआ है। तो उत्तर प्रदेश जो है यूपी, वो सबसे ज़्यादा आलू का उत्पादन करता है। अगला क्वेश्चन है question number nine, which of the following PGR plant growth regulator is used for root formation. Root formation जड़ आरंभन के लिए कौन सा पादप हार्मोन या कौन सा पादप वृद्धि नियामक इस्तेमाल में लाया जाता है? ऑप्शन में आईबीए, एबीए, एनएए और एमएच। तो दोस्तों IBA indole butyric acid, IBA ये रूट प्रमोटिंग हार्मोन कहलाता है। तो यहाँ पर पीजीआर की हम बात करेंगे, हालांकि पीजीआर और फाइटो हार्मोन इन दोनों में बहुत बेसिक डिफरेंस की हम बात करें तो पीजीआर वो होते हैं जो प्लांट की ग्रोथ को कंट्रोल करते हैं, ये केमिकल कंपाउंड होते हैं। जबकि फाइटो हार्मोन की हम बात करेंगे तो वो नेचुरली प्लांट ऑक्यूरिंग हार्मोन होते हैं जो पौधे के अंदर जिनका निर्माण होता है। जिस प्रकार से इंडोल एसिटिक एसिड यानी कि आईएए वो एक फाइटो हार्मोन है, जबकि हम आईबीए की बात करेंगे तो ये पीजीआर कहलाएगा। और इंडोल ब्यूटायरिक एसिड जो होता है ये रूट प्रमोशन के लिए जिम्मेदार होता है। जबकि हम बात करें एबीए यानी कि abscisic acid, ABA stomata closing hormone कहलाता है, ड्रोट हार्मोन कहलाता है, स्ट्रेस हार्मोन कहलाता है, एब्सिसियन हार्मोन कहलाता है या डोरमेंसी को लाने वाला हार्मोन है एबीए। जबकि हम बात करेंगे NAA naphthalic acetic acid parthenogenesis के लिए भी जिम्मेदार होता है, पार्थेनोकार्पी के लिए, सॉरी है ना, तो पार्थेनोकार्पी के लिए जिसकी वजह से सीडलेस फ्रूट हमें मिल जाते हैं, या फ्रूट ड्रॉप को कंट्रोल करने के लिए, फल झड़न को रोकने के लिए भी एनएए का इस्तेमाल किया जाता है। जबकि हम बात करेंगे एमएच यानी कि मेलिक हाइड्राजाइट और ऑनियन में स्प्राउटिंग को रोकने का काम जो है, स्टोरेज के दौरान प्याज में स्प्राउटिंग हो जाती है, गोडाउन के अंदर पड़ा पड़ा प्याज जो है वो उग जाता है, तो उसको रोकने के लिए एमएच का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट और बाकी अगले क्वेश्चन की ओर हम बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Which of the following fruit contain maximum fat, इनमें से कौन से फल में सबसे अधिक वसा पाई जाती है, कौन से फल में वसा ज़्यादा होती है? अमाउंट वाइज हम बात करें एवोकेडो, एप्रिकोट, कैश्यू नट और वालनट। तो दोस्तों सबसे अधिक वसा की हम बात करें इन सभी में तो वालनट यानी कि अखरोट के अंदर वसा सबसे ज़्यादा होती है, लेकिन एवोकेडो को बटर फ्रूट या मक्खन कटोरी कहा गया है। तो अगर वो बटर फ्रूट के नाम से अगर पूछे कि कौन सा फल है तो एवोकेडो हमें याद रखना, इसको मक्खन कटोरी कहा गया है। लेकिन सबसे अधिक वसा की हम बात करेंगे तो वालनट यानी कि अखरोट में फैट सबसे ज़्यादा होता है, और जिस फल में वसा सबसे ज़्यादा होगी एनर्जी भी सबसे अधिक उसी फल से प्राप्त होगी। तो अगर कैलोरी वाइज अगर देखा जाए कि सबसे अधिक कैलोरी कौन से फल से प्राप्त होती है तो यहाँ भी हमारा आंसर जो है वो वालनट यानी कि अखरोट ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है protein contain in ground nut. अब देखिए एग्जाम हॉर्टिकल्चर की है, हॉर्टिकल्चर की एग्जाम के क्वेश्चन मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया गया है वो फील्ड क्रॉप से ले लिया है कि मूंगफली के अंदर प्रोटीन का परसेंटेज कितना होता है। ऑप्शन में 22, 25, 30 और 35। अब दोस्तों यहाँ पर ये दो जो ए और बी ऑप्शन है ये बहुत ज़्यादा नज़दीकी है। हालांकि हम बात करेंगे ग्राउंड नट के अंदर लगभग 22% के आसपास, 20 से 22%, कई बार तो बुक्स के अंदर 20 से 25% तक प्रोटीन दिया गया है, लेकिन 20 से 22% प्रोटीन जो है वो मूंगफली के अंदर होता है। और मूंगफली में हम बात करें कि ऑयल का परसेंटेज कितना होता है, तो आपको ध्यान रखना है कि 40 से लेकर 45% ऑयल जो होता है वो ग्राउंड नट के अंदर होता है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ें और हमारा क्वेश्चन है tikka is a major disease of. फिर ये एक क्वेश्चन आया है, हालांकि क्वेश्चन तो प्लांट पैथोलॉजी का है, लेकिन फील्ड क्रॉप के ऊपर क्वेश्चन पूछा हुआ कि टिक्का कौन सी फसल की बीमारी है, तो टिक्का जो है वो ग्राउंडनट यानी कि मूंगफली की बीमारी है। और टिक्का डिसीज जो है ये फंगस से होती है, फंगस का नाम है सर्कोस्पोरा अरेकिडिकोला और सर्कोस्पोरा परसोनेटा, दो अलग अलग स्पीसीज है फंगस की। तो टिक्का डिसीज जो है वो ग्राउंडनट यानी कि मूंगफली के डिसीज है। फिर हम बात करेंगे the fastest method of the lawn planting. Lawn जिसको हम बोलते हैं हरियाली, लान या हरियाली लगाने की सबसे तीव्र विधि कौन सी है, फास्टेस्ट मेथड कौन सी है? बीज से लगाएंगे या डिबलिंग के द्वारा या टर्फिंग के द्वारा या कोई नहीं। दोस्तों फास्टेस्ट यानी कि कम समय में लान तैयार करना हो तो टर्फिंग मेथड सबसे अच्छी मानी जाती है। लेकिन यदि यह क्वेश्चन ऐसा आता है कि most popular method of the lawn planting यानी कि लान लगाने की सबसे प्रचलित विधि कौन सी है, तो पॉपुलर मेथड की बात करेंगे तो जो डिबलिंग होती है ये सबसे ज्यादा पॉपुलर मेथड है।
तो पॉपुलर प्रचलित विधि की बात करेंगे तो डिबलिंग आंसर आएगा, लेकिन फास्टेस्ट मेथड की बात करेंगे तो टर्फिंग जो है ये हमारा आंसर आएगा। और लान के बारे में आपको बता दूं, लान को हार्ट ऑफ the garden यानी कि बगीचे का हृदय भी कहा जाता है। और लान के बारे में आपको एक और बात ध्यान रखना है कि लान को गार्डन का जितना भी हमारा एरिया है, गार्डन के टोटल एरिया का 70% जो एरिया है वो लान के द्वारा कवर किया जाता है। तो बगीचे का जितना भी क्षेत्रफल है उसका 70% क्षेत्रफल लान के द्वारा कवर किया जाता है। लान को बगीचे का हृदय भी कहते हैं। और सबसे प्रचलित विधि की हम बात करेंगे तो डिबलिंग विधि जो है वो आपको ध्यान रखना है, लेकिन कम समय में यदि लान तैयार करना है तो टर्फिंग विधि सबसे अच्छी मानी जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है the second rank pulses crop in the India. Bharat के अंदर दूसरे स्थान पर कौन सी दाल वाली फसल आती है? मैं आपको बता दूं कि पल्सेस के प्रोडक्शन में, दालों के उत्पादन में भारत विश्व में प्रथम स्थान पर आता है। इंडिया की जो रैंक है वो फर्स्ट रैंक है पल्सेस प्रोडक्शन में। फिर भी हमें दाल बाहर से बुलवाना पड़ती है, क्योंकि दाल की जितनी आवश्यकता हमारे लिए है उससे उपलब्धता जो है वो और भी कम है, यानी कि अवेलेबिलिटी कम है और रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, तो दाल बाहर से हम लोग बुलवाते हैं, तो बाहर से इंपोर्ट की जाती है। और यहाँ पर सेकेंड नंबर की हम बात करें तो अरहर जो है दोस्तों ये दूसरी मुख्य दाल वाली फसल है, पीजन पी। पीजन पी यानी कि अरहर, जिसको हम लोग रेड ग्राम भी कहते हैं, है ना। और ये सेकेंड नंबर की हमारी पल्सेस क्रॉप है, जबकि चना जो होता है चिकपी, वो हमारी प्रथम दलहनी फसल है, यानी कि दालों में नंबर वन। और फर्स्ट पोजीशन की हम बात करेंगे तो चना आएगा और सेकेंड नंबर पे पीजन पी या अरहर आएगा। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ें और यहाँ पर देखा जाए तो अगला क्वेश्चन है which one of the following instrument is used for the measurement of the TSS। TSS को मापने के लिए कौन से यंत्र का इस्तेमाल किया जाता है? टीएसएस यानी कि टोटल सोल्यूबल सॉलिड, और कई बार टीएसएस के लिए ब्रिक्स रीडिंग का इस्तेमाल भी किया जाता है कि Brix reading, B R I X, Brix reading कौन से इंस्ट्रूमेंट से ज्ञात की जाती है? थर्मोमीटर, रिफ्रेक्टोमीटर, बेरोमीटर और टेंड्रोमीटर। साथियों टीएसएस या टोटल सोल्यूबल सॉलिड या कुल घुलनशील ठोस के लिए हम बात करें तो रिफ्रेक्टोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि तापमान की हम बात करेंगे तो थर्मामीटर आएगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर वायुमंडलीय दाब की बात करेंगे तो बैरोमीटर आएगा, और मटर के अंदर परिपक्वता की जांच करेंगे, मैच्योरिटी ऑफ the P, तब वहां पर टेंड्रोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पर ब्रिक्स रीडिंग या टीएसएस की बात करेंगे तो रिफ्रेक्टोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ें और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है Umran is the variety of. Umran जो है वो किसकी वैरायटी है?
उमरान बेर की वैरायटी है और यहाँ ऑप्शन में ग्रेप, आंवला, कोकोनट और बेर। तो हम बोलेंगे कि जो उमरान है वो बेर की वैरायटी है। और आपको उमरान वैरायटी के बारे में ध्यान रखना है कि जो उमरान वैरायटी है ये टेट्राप्लोइड वैरायटी है। बेर की टेट्राप्लोइड वैरायटी का नाम है उमरान। और टेट्राप्लोइड भी कौन सा वाला है, ऑटो टेट्राप्लोइड है या एलो टेट्राप्लोइड है, तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों ये ऑटो टेट्राप्लोइड वैरायटी है। कौन सी? उमरान। जबकि हम बात करें कि गोला और इलायची ये भी बेर की ऐसी किस्में है जो ओक्टाप्लोइड वैरायटी कहलाती है। तो अगर आपकी एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि बेर की टेट्राप्लोइड वैरायटी कौन सी है, तो यहाँ पर जो उमरान है वो टेट्राप्लोइड यानी कि चतुर्गुणित किस्म है, जिसको हम लोग फोर एक्स कह सकते हैं। लेकिन अगर एट एक्स वैरायटी का नाम पूछा जाए, ओक्टाप्लोइड या अष्टगुणित वैरायटी किसकी, बेर की, तो गोला और इलायची आपको ध्यान रखना है। और ये जो प्लोइडी लेवल की हम बात कर रहे हैं तो बेर के अंदर ऑटो पॉलीप्लोइडी पाई जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर हम बढ़े। Arka Abir is the variety of. Arka Abir किसकी किस्म है? टमाटर, बैंगन, कुकरबिट्स और चिली। तो यहाँ पर अर्का अबीर जो है वो चिली यानी कि मिर्च की किस्म है। हॉट पेपर की हम बात करेंगे और ये कलर एक्सट्रैक्शन के लिए यानी कि कलर निकालने के लिए, कलर प्राप्त करने के लिए ये वाली जो वैरायटी है वो प्रचलित है। तो आपको ध्यान रखना है कि अर्का अबीर जो है वो मिर्च की किस्म है जो कलर प्राप्त करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। और जिस वैरायटी के नाम के आगे अर्का लग जाता है, अर्का जो टर्म है अगर ये यूज किया गया है किसी वैरायटी के आगे, तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अर्का सीरीज जो है ये आई I H R Bangalore से रिलेटेड है, यानी कि जो वैरायटी बेंगलोर से रिलीज की जाती है I I H R Indian Institute of Horticulture Research Bangalore, वहां से जो जो वैरायटी रिलीज की जाएगी उसके नाम के आगे अर्का जो टर्म है ये यूज किया जाता है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की हम बात करें तो अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, the dwarfing rootstock in mango, आम के अंदर बोने मूल वृंत का नाम क्या है? ड्वार्फिंग रूटस्टॉक ग्राफ्टिंग करने के लिए जो मूल वृंत का इस्तेमाल किया जाता है उसमें बोना मूल वृंत कौन सा है? ऑप्शन में दशहरी, नीलम, अल्फांजो और वेलाइयो कोलंबन। साथियों रूटस्टॉक की बात करेंगे, बोने मूल वृंत की बात करेंगे तो जो वेलाइयो कोलंबन है ये ड्वार्फिंग रूटस्टॉक या बोना मूल वृंत होता है आम के अंदर। और यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखना है कि जो वेलाइयो कोलंबन है ये भी एट एक्स यानी कि ऑक्टाप्लोइड वैरायटी है। और आम के अंदर जो प्लोइडी लेवल होता है वो एलो येलो ऑक्टाप्लोइडी की हम बात करेंगे तो ये जो वैरायटी है वेलाइयो कोलंबन, ये येलो ऑक्टाप्लोइड वैरायटी है मैंगो की, जो कि ड्वार्फिंग रूटस्टॉक या बोने मूल वृंत के रूप में जानी जाती है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें और एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, वही क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पर शामिल किए हैं जो हॉर्टिकल्चर की एग्जाम में अलग-अलग एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं। और यहाँ हमारा मकसद ये है कि आपको पता चल जाए कि लेवल जो है वो किस प्रकार का आता है। अगला क्वेश्चन है टू बाय टू मीटर, यानी कि दो बाय दो मीटर के अंतरण से प्लांटिंग स्पेसिंग कर रखी है। Okay, plants can be accommodated, यानी कि अगर दो बाय दो के अंतर से हम पौधे लगाते हैं तो कितने पौधे वहां पर आएंगे, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार या फिर साढ़े तीन हज़ार। यानी कि पौधों का जो अंतरण है, प्लांटिंग का जो डिस्टेंस है वो दो बाय दो का है, तो कितने पौधे आएंगे। हालांकि क्वेश्चन में एरिया इन्होंने दिया नहीं कि एरिया कितना है। एरिया जब दिया नहीं होता है तो हम मानते हैं कि ये एरिया हेक्टेयर में इन्होंने दिया होगा, ऐसा मान के चले। जब एरिया नहीं दिया है, सीड रेट की बात करें, बीज दर की बात करें, प्लांट पॉपुलेशन की हम बात करें, एरिया अगर मेंशन नहीं कर रखा है तो आप हेक्टेयर मान के चलिए। तो हम कह सकते हैं कि एक हेक्टेयर में कितने पौधे आएंगे यदि दो बाय दो से लगाए जाते हैं। साथियों प्लांट पॉपुलेशन निकालने के लिए एक फॉर्मूला है, plant population is equal to area upon distance. ये हमारा फार्मूला है। एरिया हमारा मीटर स्क्वायर में होना चाहिए और डिस्टेंस जो है वो मीटर में होना चाहिए। हम किसी भी पौधे की पौध संख्या निकाल सकते हैं यदि हमारे पास में क्षेत्रफल हो वर्ग मीटर में और अंतरण जो है वो मीटर में हो। डिस्टेंस कितना दिया है, दो बाय दो, तो डिस्टेंस तो हमारे पास में है। एरिया हम लोग मानते हैं कि एक हेक्टेयर हमारा एरिया है, तो एक हेक्टेयर में वर्ग मीटर कितने होते हैं, क्योंकि जो एक हेक्टेयर है वो वर्ग मीटर में हमें चाहिए, तो दस हजार वर्ग मीटर होते हैं एक हेक्टेयर के अंदर, और दो गुणित दो यानी कि चार, और उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो कितने पौधे आएंगे यहाँ पर, दो हजार पाँच सौ। तो हमारा जो आंसर आएगा दोस्तों वो आएगा दो हज़ार पाँच सौ पौधे वहाँ पर आ सकते हैं। तो प्लांट पॉपुलेशन निकालने का एक तरीका आपको याद होना चाहिए कि जितना भी हमारा एरिया है वो वर्ग मीटर में होना चाहिए और जो डिस्टेंस होना चाहिए वो मीटर में होना चाहिए। हम उससे कोई सा भी प्लांट पॉपुलेशन निकाल सकते हैं। और अगर एरिया नहीं दे रखा है तो हम लोग एक हेक्टेयर मान के चलेंगे, और एक हेक्टेयर में कितने वर्ग मीटर होते हैं, दस हजार वर्ग मीटर होते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बात करें। अगला हमारा क्वेश्चन है The coffee belongs to the family. Coffee जो है, इस कॉफ़ी का परिवार क्या है? कॉफ़ी कौन से परिवार में आती है? रूटेसी, लॉरेसी, मालवेसी और रूबिएसी। दोस्तों कॉफ़ी का परिवार है रूबिएसी, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करें। अगला क्वेश्चन है Arka Navneet is the variety of. Arka Navneet किसकी वैरायटी है? ऑप्शन में है टोमेटो यानी कि टमाटर, ब्रिंजल यानी कि बैंगन, ओकरा यानी कि भिंडी। तो दोस्तों यहाँ पर अर्का नवनीत जो है वो ब्रिंजल यानी कि बैंगन की किस्म है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर हम बात करें bunchy top is the viral disease of. अभी एक क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ा था कि बंची टॉप का जो वायरस है उसका वेक्टर कौन है? तो बंची टॉप बीमारी किसकी है? बंची टॉप बीमारी जो है वो बनाना यानी कि केले की है और बंची टॉप को कैबेज टॉप भी कहा जाता है। बंची टॉप को कैबेज टॉप भी कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, arrow is known as the inflorescence of the. Arrow जो होता है ये किसका पुष्पक्रम है? ऑप्शन में है बेर, अनार, मैंगो और शुगर केन। दोस्तों एरो जो है वो गन्ने के पुष्पक्रम को कहा जाता है, the inflorescence of the sugar cane. और गन्ने में जब पुष्पक्रम निकल आता है उस प्रोसेस का नाम होता है एरोविंग। तो कई बार एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी आ जाता है कि जो एरोविंग है ये एरोविंग का संबंध कौन से पौधे से है? हम बोलेंगे शुगर केन से रिलेटेड होता है ये एरोविंग। चलिए और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें। अगला जो क्वेश्चन है, Indian Institute of Vegetable Research ये कहां पर स्थित है? Indian Institute of Vegetable Research Bangalore, New Delhi, Lucknow और वाराणसी। दोस्तों सब्जी का अनुसंधान संस्थान कहां पर है? वाराणसी में। तो हमारा यहां पर आंसर आएगा वाराणसी या बनारस। अगला क्वेश्चन है, Central Arid Zone Research Institute is located at. Central Arid Zone, और इसका यदि हम शॉर्टकट नाम बोलेंगे तो C A Z R I, Central Arid Zone Research Institute ये कहाँ पर स्थित है? ये जोधपुर में स्थित है। तो झांसी, जबलपुर, रांची और जोधपुर, तो यहाँ हमारा आंसर आएगा जोधपुर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, Diara method of the cultivation is common in. Diara जो विधि है ये किसके अंदर प्रचलित है? जरा आप क्वेश्चन पढ़िए और आप देखिए कि इसका आंसर क्या हो सकता है। दियारा विधि जो है ये किससे संबंधित है?
और यहां पर ऑप्शन की हम बात करेंगे तो कुकर बीट्स भी है, कोल क्रॉप भी है, रूट क्रॉप भी है और ट्यूबर क्रॉप भी है। साथियों सबसे पहले हमें समझने की आवश्यकता है कि दियारा विधि होती क्या है। दियारा विधि का मतलब ये होता है कि जब फ्लडिंग के बाद, बाढ़ के बाद फसल लगाई जाती है, बाढ़ का पानी निकलने के बाद फसल लगाई जाती है, गर्मी के मौसम में नदियों के अंदर जब वाटर लेवल कम हो जाता है रिवर्स के अंदर, तब फसल लगाई जाती है, उसको बोलते हैं दियारा। और यहाँ पर आंसर आएगा कुकर बीट्स। तो दियारा विधि की हम बात करेंगे, दियारा फसल की बात करेंगे तो कद्दू वर्गीय फसलों को गर्मी के मौसम में नदियों के अंदर लगाया जाता है, तालाब के अंदर लगाया जाता है, क्योंकि वहां पर वाटर लेवल कम हो जाता है। तो यहाँ पर दो मीनिंग होते हैं, बाढ़ का पानी निकलने के बाद फसल लगाना या वाटर लेवल कम होने के बाद में फसल लगाना। तो सबसे अधिक कुकर बीट्स की खेती की जाती है। और गर्मी के मौसम में अगर हम बात करें तो तरबूज और खरबूज, मस्क मेलन, वाटरमेलन और कुकुम्बर यानी कि खीरा जो है ये अक्सर वहां पर लगाया जाता है। चलिए क्वेश्चन है, Bower system of training in grape is also known as, यानी कि अंगूर के अंदर, है ना, ग्रेप्स की बात करें, अंगूर में ट्रेनिंग की जो विधि है कौन सी, बोवर प्रणाली। बोवर प्रणाली अंगूर के अंदर जो ट्रेनिंग की विधि है उसको और किस नाम से पुकारा जाता है, बोवर सिस्टम को और हम क्या कह सकते हैं, ओवरहेड सिस्टम, परगोला सिस्टम या अर्बोर सिस्टम। साथियों बोवर सिस्टम जो कि बहुत ही प्रचलित विधि है अंगूर के अंदर, इसको इन सभी नाम से पुकारा जाता है। तो वही बोवर जो सिस्टम है उसको ओवरहेड भी कहेंगे, परगोला भी कहेंगे और अर्बोर सिस्टम भी कहा जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, in radish the system of the pollination, यानी कि मूली के अंदर परागण किस प्रकार का होता है, मूली में किस प्रकार का परागण होता है। मूली जो कि क्रूसीफेरी परिवार का पौधा है और most of the cruciferous plant जो क्रूसीफेरी परिवार के पौधे हैं उनमें क्रॉस पॉलिनेशन होता है, पर परागण होता है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना कि क्रूसीफेरी में कोल क्रॉप भी आती है, फूल गोभी और पत्ता गोभी भी आती है, उनके अंदर भी पर परागण होता है और मूली के अंदर भी पर परागण यानी कि क्रॉस पॉलिनेशन होता है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की हम बात करें और क्वेश्चन है pre harvest fruit crop is citrus fruit can be controlled by, थोड़ा सा करेक्शन है, प्री हार्वेस्ट फ्रूट ड्रॉप आना चाहिए, ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है। प्री हार्वेस्ट फ्रूट ड्रॉप यानी कि फसल की तुड़ाई के पहले ही यदि फल झड़ जाते हैं, फ्रूट ड्रॉप हो जाता है, तो उसका कंट्रोल करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, इथरेल, जी ए थ्री, ऑक्सिन और साइटोकाइनिन। साथियों फ्रूट ड्रॉप को कंट्रोल करने के लिए ऑक्सिन का स्प्रे किया जाता है और ऑक्सिन के अंदर भी एन ए ए, और टू फोर डी इसकी हम बात करें तो ये जो हार्मोन है ये फ्रूट ड्रॉप को कंट्रोल करते हैं। तो प्री हार्वेस्ट की हम बात कर रहे हैं, तोड़ाई के पहले यदि फल झड़न हो रहा है तो हम ऑक्सिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the fruit and vegetable are known as, फल एवं सब्जियों को क्या कहा जाता है? Nutritive foods, energy food, protective food या नन। तो साथियों फल एवं सब्जियों को प्रोटेक्टिव फूड कहा जाता है, सुरक्षात्मक खाद्य कहा गया है। और आपको एक बात ध्यान रखना है कि जो फल होते हैं वो अम्लीय प्रकृति के होते हैं। ये भी आपकी एग्जाम पूछा हुआ है कि fruits are the acidic in the nature and vegetables are the basic in the nature, यानी कि सब्जियां जो होती है क्षारीय प्रकृति की होती है और जो फल होते हैं वो अम्लीय प्रकृति के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Pusa Komal is the variety of French bean, cluster bean, cowpea और गोवा बीन। तो पूसा कोमल जो है ये किसकी वैरायटी है साथियों? काउपी यानी कि जो लोबिया है ये उसकी वैरायटी है। तो Pusa Komal is the variety of the cowpea या लोबिया। और लोबिया को हम लोग ट्रिपल पर्पस क्रॉप, त्रिकाजी सब्जी भी कहते हैं। इसको वेजिटेरियन मीट यानी कि शाकाहारियों का मांस भी कहा जाता है। और काउपी जिसको ब्लैक आईपी भी कहा जाता है, ब्लैक आईपी है ना, काली आंख वाली दाल। और <clears throat> हम बात करेंगे तो ट्रिपल पर्पस की हम बात कर रहे हैं, यानी कि काउपी को एज ए एनिमल फोडर, पशु के चारे के रूप में, वेजिटेबल या फूड सब्जी के रूप में, और ग्रीन मेन्योर यानी हरी खाद के रूप में भी इस्तेमाल में लाया जाता है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pusa Deepali is the variety of. Pusa Deepali किसकी वैरायटी है? ऑप्शन में है ब्रिंजल यानी कि बैंगन, <clears throat> चिली यानी कि मिर्ची, कॉलीफ्लावर यानी कि फूल गोभी और टोमेटो टमाटर। दोस्तों पूसा दीपाली इसकी हम बात करें तो ये कॉलीफ्लावर यानी कि फूल गोभी की किस्म है। तो पूसा दीपाली जो है वो फूल गोभी की वैरायटी है। और फूल गोभी के खाए जाने वाले भाग को क्या कहा जाता है? एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आया हुआ है कि जो कॉलीफ्लावर है उसका इडेबल पार्ट क्या होता है, तो उसके खाए जाने वाले भाग को कर्ड कहते हैं। Curd is the edible part of the cauliflower and head is the edible part of cabbage. पत्ता गोभी का खाया जाने वाला भाग हेड और फूल गोभी का जो खाया जाने वाला भाग होता है उसको कर्ड कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ें और अगला जो क्वेश्चन है हमारा, national flower of the India, Bharat का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है, आप सबको इसका आंसर पता होगा, गुलाब, ट्यूलिप, कार्नेशन और लोटस। तो हम बात करेंगे लोटस जो है वो भारत का राष्ट्रीय पुष्प है, नेशनल फ्लावर है।
In cordial the TSS is, cordial जो कि एक पेय पदार्थ होता है, बेवरेज होता है, उस कार्डियल का टीएसएस कितना होता है? साथियों कार्डियल का टीएसएस होता है थर्टी। टीएसएस को ब्रिक्स भी कहा जाता है और कार्डियल में टीएसएस की बात करी गई है तो थर्टी उसका टीएसएस होता है। और जूस का परसेंटेज अगर पूछा जाए कि कार्डियल में रस की मात्रा, रस का प्रतिशत कितना होता है, तो वह ट्वेंटी फाइव होता है। ये आपको ध्यान रखना है। चलिए याद करने की ट्रिक की अपन बात करें कि ये कैसे आप याद रखेंगे, तो कॉर्डियल का जो फर्स्ट लेटर है वो है सी, और कॉर्डियल का जो सी है, एबीसीडी में जो सी होता है वो तीसरे नंबर पर आता है। तो यहाँ पर थर्टी का जो थ्री है वो भी तीसरा है, तो हम कह सकते हैं कि सी में और थर्टी में कुछ रिलेशन अगर हम याद रख पाएँ तो हो सकता है कि लंबे समय के लिए अपने को याद रह जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, cashew nut is propagated by. Cashew nut यानी कि काजू, उसका प्रसारण किस प्रकार से किया जाता है? कटिंग के द्वारा, पेच बडिंग के द्वारा, सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग के द्वारा और कोई नहीं। साथियों कैश्यू नट का प्रोपोगेशन सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग के द्वारा किया जाता है। और हम लोगों ने शायद फर्स्ट लेक्चर के अंदर पढ़ा था कि स्टोन ग्राफ्टिंग किसमें की जाती है, तो स्टोन ग्राफ्टिंग की बात करेंगे वो भी कैश्यू नट के अंदर आता है। और सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग जो है ये कैश्यू नट के अंदर मोस्ट पॉपुलर मेथड होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the fruit suitable for making the jelly. Jelly के ऊपर आप देख लीजिए कितने सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। जेली बनाने के लिए उपयुक्त फल गुआवा यानी कि अमरूद डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is regur soil. इनमें से कौन सी मिट्टी को रेगर मिट्टी कहा जाता है? ऑप्शन में लेटराइट, एलुवियल, ब्लैक सोइल। दोस्तों रेगर मिट्टी जो होती है वो ब्लैक सोइल यानी कि काली मिट्टी को कहा जाता है। तो काली मिट्टी का एक और नाम है रेगर सोइल। और अगर बात करें कि जलोढ़ मिट्टी जो है तो एलुवियल सोइल या जलोढ़ मिट्टी के लिए खादर, खादर और भांगर शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। नई जलोढ़ मिट्टी, न्यू सोइल है, नई मिट्टी है, उसको खादर कहेंगे। और जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होगी उसको भांगर कहा जाता है। तो एलुवियल सोइल के लिए खादर और भांगर, और काली मिट्टी की बात करें, ब्लैक सोइल की बात करें तो रेगर टर्म का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़े और हमारा जो अगला क्वेश्चन है, which one of the following is a class one preservative. इनमें से किसको क्लास वन प्रिजर्वेटिव कहा गया है? क्लास वन प्रिजर्वेटिव मतलब क्या? ऐसा परिरक्षक पदार्थ जो हम लोग हमारे घरों में इस्तेमाल करते हैं और उसको क्लास वन के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन में K M S, vinegar, silver nitrate और शुगर। साथियों यहाँ पर अगर देखा जाए तो शुगर को, शर्करा को क्लास वन प्रिजर्वेटिव कहा जाता है। क्लास वन प्रिजर्वेटिव का मतलब नेचुरल प्रिजर्वेटिव की हम बात करें जो हम लोग हमारे घरों में इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो नमक की हम बात करें, शक्कर की हम बात करें, ये हमारे घरों में ऐसे प्रिजर्वेटिव है जिनको क्लास वन प्रिजर्वेटिव कहा जाता है। जबकि जो केमिकल जो होते हैं इनको हम लोग सेकंड क्लास का प्रिजर्वेटिव कहते हैं। और यहाँ पर क्लास वन की हम बात करेंगे तो विनेगर को भी क्लास वन के अंदर ही रखा गया है और शुगर और साल्ट यानी कि नमक और शक्कर को भी क्लास वन के अंदर ही रखा गया है। ऑयल जो है वो भी क्लास वन के अंदर आता है, लेकिन इन दोनों में से किसी एक को अगर सिलेक्ट करना पड़ जाए तो शुगर को हम लोग सिलेक्ट करेंगे, ये क्लास वन का प्रिजर्वेटिव है। और यहाँ पर देखा जाए तो दोनों ही जो आंसर है वो हमारे करेक्ट होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, carrot belongs to the family. गाजर कौन से परिवार का पौधा है? रोजेसी, अम्बेलीफेरी, कंपोजिटी और मिरिटेसी। साथियों गाजर का जो परिवार है वो अम्बेलीफेरी है और अम्बेलीफेरी परिवार का एक और नाम है, शायद आपको याद हो कि अम्बेलीफेरी परिवार का एक और नाम क्या हो सकता है, एपीएसी। इसको एपीएसी परिवार भी कहा गया है। और एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आया हुआ है कि जो कैरेट होती है, अगर कैरेट के शेप को देखा जाए, ये अगर कैरेट का शेप है तो ये कैरेट का जो शेप है इसको क्या कहा जाता है? गाजर का जो शेप होता है इसको क्या कहा जाता है? इसको कोनिकल कहा जाता है। कैरेट का जो शेप है उसको शंकुरूपी जड़ कहा गया है। ये एक प्रकार की जड़ है, मॉडिफाइड रूट, जिसमें भोजन इकट्ठा हो जाता है। तो गाजर की जो जड़ है उसका शेप जो होता है वो कोनिकल होता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़े हैं और हमारा जो अगला क्वेश्चन है question number forty, richest source of the vitamin A. Vitamin A का प्रचुरतम स्रोत कौन सा है? सबसे अधिक विटामिन ए किसमें पाया जाता है? मैंगो, बेर, इंडियन गूसबेरी और पोमोग्रेनेट। क्वेश्चन बड़ा बेसिक है, फलों की हम बात कर रहे हैं तो सबसे अधिक विटामिन ए आम के अंदर होता है, तो यहाँ हमारा आंसर आना चाहिए आम। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the pungency of the chilli, मिर्च का जो तीखापन है, मिर्च में तीखापन का कारण क्या है? कैप्सेंथीन, कैप्सेसिन, आइसोथायोसाइनेट और कोई नहीं। साथियों बात पंजेंसी की हम कर रहे हैं इसलिए कैप्सेसिन हमारा आंसर आएगा। यदि क्वेश्चन ऐसा आता है कि the red colour of the chilli, मिर्ची का लाल रंग किसकी वजह से होता है, तो फिर हमारा आंसर कैप्सेथिन आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर कलर की बात नहीं की गई है, पंजेंसी तीखेपन की बात कर रखी है, तो मिर्ची में जो तीखापन होता है वो कैप्सेसिन की वजह से होता है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, the pungency of the onion is due to. प्याज में पंजेंसी का कारण क्या है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। मिर्ची वाला क्वेश्चन और प्याज वाला क्वेश्चन पंजेंसी के नाम पे बहुत बार पूछा गया है। तो प्याज में जो पंजेंसी होती है उसकी हम बात करेंगे तो एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइट ये जो है ये प्याज में पंजेंसी के लिए जिम्मेदार होता है, जो कि एक सल्फर गैस की वजह से होता है। तो आपको ध्यान रखना कि प्याज में पंजेंसी एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड की वजह से होती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें और अगला क्वेश्चन कौन सा है, और अब हमारे क्वेश्चन का यहाँ पर दी एंड आने वाला है। और साथियों इसके पहले कि मैं आखिरी वाला क्वेश्चन पढ़ूँ, आपको ध्यान देना है। और एक बार मैं फिर बता दूं कि हॉर्टिकल्चर की एग्जाम को लेकर के हम लोग ये प्लान कर रहे हैं और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अभी RHEO की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उन लोगों को पता करना है कि पैटर्न किस प्रकार का होता है। तो हॉर्टिकल्चर की एग्जाम में किस प्रकार के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं और ये सारे के सारे क्वेश्चन हॉर्टिकल्चर की एग्जाम के ही आए हुए हैं जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ताकि आपको एक आइडिया हो जाएगा कि हमारा क्वेश्चन पेपर कैसा आ सकता है। और जो लोग RHEO की एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं वो हमारे साथ में जुड़ सकते हैं और गूगल के प्ले स्टोर से Apical का एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है और स्टोर में जाकर के आप RHEO की बैच जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। नए छात्र जो Apical के साथ में पहली बार जुड़ रहे हैं वो हमारी डेमो क्लासेस को भी अटेंड कर सकते हैं। सात दिन की डेमो क्लासेस आपके लिए फ्री रखी गई है ताकि आप समझ पाएँ कि हम लोग जो पढ़ रहे हैं उसकी आवश्यकता आपको है या नहीं है। चलिए अभी कुछ सात क्वेश्चन, लगभग सेवन क्वेश्चन हमारे अभी और बाकी है। पचास क्वेश्चन का टारगेट मैंने लिया था कि आज आपको मैं पचास क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाने वाला हूं। अगला क्वेश्चन है हमारा मंगला, मंगला, सुमंगला, श्रीमंगला, ये किसकी वैरायटी है? मंगला, सुमंगला, श्रीमंगला। और ऑप्शन में मूंगफली, कोकोनट, नारियल, मैंगो यानी आम और अरेकानट यानी कि सुपारी। दोस्तों ये मंगला, सुमंगला, श्रीमंगला सुपारी की किस्में हैं। और याद करने के लिए मैं आपको बता दूं एक बड़ा अच्छा कंसेप्ट है इसको लेकर के। मंगला में एक शब्द है मंगल। मंगल शब्द का मतलब क्या होता है? आनंद मंगल, है ना। और मंगल मतलब अच्छा, शुभ कहा गया है। मंगल मतलब शुभ, आपका कार्य मंगल हो, आपके जीवन में मंगल ही मंगल हो, तो मंगल मतलब शुभ। और जब भी शुभ कार्य किया जाता है तो भगवान की पूजा की जाती है, वहां पर सुपारी की आवश्यकता होती है। तो मंगल कार्य करने के लिए, शुभ कार्य करने के लिए, भगवान की पूजा करने के लिए सुपारी का इस्तेमाल किया जाता है। और ये सारी की सारी जो वैरायटियां है, मंगला, सुमंगला, श्री मंगला, ये सुपारी की किस्में हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें। क्वेश्चन है हमारा फर्स्ट केवीके, पहला केवीके कहां पर स्टार्ट किया गया था? राजस्थान, गुजरात या पौंडीचेरी? दोस्तों पहला केवीके 1974, 1974 में पहला जो केवीके है वो आ, खोला गया था और ये T N A U Tamil Nadu agriculture university उसके अंतर्गत पहला केवीके पांडिचेरी में खोला गया था। अगला क्वेश्चन है cryo preservation. Cryo preservation is associated with. Cryo preservation होता क्या है? जब भी हम परिरक्षण में जीरो डिग्री जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे की बात करते हैं, कितना तापमान है? जीरो डिग्री से भी कम, तब हम क्रायो प्रिजर्वेशन की बात करते हैं और उसके लिए लिक्विड नाइट्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है। तो जब भी परिरक्षण में या किसी भी पदार्थ के भंडारण में जीरो डिग्री से कम तापमान की बात करेंगे, लिक्विड नाइट्रोजन का इस्तेमाल किया जाएगा और माइनस वन नाइन्टी सिक्स डिग्री तक का जो तापमान है वो वहां पर हो सकता है, तो वो क्रायो प्रिजर्वेशन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है bitter pit is the disorder of. Bitter pit नाम की जो समस्या है वो किसके अंदर पाई जाती है? बेर, बनाना, एप्पल और पाइनएप्पल। दोस्तों बीटर पीट जो समस्या है वो एप्पल यानी कि सेमफल के अंदर पाई जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Phomopsis blight a major disease of. Phomopsis जो ब्लाइट है ये किसकी मुख्य बीमारी है? तो ये बीमारी जो है ये ब्रिंजल यानी कि बैंगन की बीमारी है। तो यहाँ हमारा आंसर आना चाहिए कि ब्रिंजल, बैंगन में फोमोप्सिस ब्लाइट नाम की समस्या पाई जाती है। और अंतिम तीन क्वेश्चन की हम बात करें, 50 का हमारा एक टारगेट था, तो question number 48, thrips are the major insect of the vegetable. Thrips जो है ये कौन सी सब्जी का मुख्य कीट है? ऑप्शन में है टमाटर, कैबेज, पत्ता गोभी, ऑनियन यानी कि प्याज और ब्रिंजल यानी कि बैंगन। साथियों थ्रिप्स जो होता है ये सबसे अधिक नुकसान करता है ऑनियन यानी कि प्याज के अंदर, तो यहाँ बोलेंगे थ्रिप्स जो है वो प्याज का मुख्य कीट है। अगला क्वेश्चन है which of the following can be used for the change the sex in cucurbits. बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, change the sex in the cucurbits. जो कद्दू वर्गीय सब्जियां हैं, कद्दू वर्गीय सब्जियां मोनोशियस नेचर की होती है। मोनोशियस का मतलब क्या होता है? सेम प्लांट, एक ही पौधे पर मेल और फीमेल दोनों होते हैं, एक ही पौधे पे नर और मादा दोनों होते हैं, उनकी पोजीशन अलग अलग होती है, उसको हम बोलते हैं मोनोशियस। और कुकरबिट्स में मेल फ्लावर की पॉपुलेशन, मेल फ्लावर के नंबर को कम करके फीमेल फ्लावर के नंबर को जब बढ़ाना होता है या मेल फ्लावर को फीमेल फ्लावर में कन्वर्ट करना होता है, तो सेक्स चेंज करने के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल होता है इथोपान का। इथोपान या जो इथरेल है, इथोपान या इथरेल मार्केट में इस नाम से आता है ये इथोपान और इथरेल, ये कुकरबिट्स में सेक्स चेंज करने के लिए या लिंग विभेदन के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, In potato tuberization does not occurs at temperature. आलू में कंद बनने की जो क्रिया है वो संपन्न नहीं हो पाएगी, डज नॉट ऑकर्स। तो कितने तापमान पर आलू में कंद का निर्माण नहीं होता है? तो दोस्तों रात्रि का तापमान, नाइट टेम्परेचर जब 23 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो जाता है, if the temperature is more than 23 degree Celsius during the night, तब ट्यूबराइजेशन की जो प्रोसेस है वो बंद हो जाती है। और सबसे बेस्ट अगर टेम्परेचर देखा जाए तो होता है 20 डिग्री सेंटीग्रेड, ये सबसे बेस्ट होता है। और 23 डिग्री से अगर अधिक तापमान हो जाएगा तो फिर आलू में कंद निर्माण की जो प्रक्रिया है वो रुक जाती है। साथियों इस प्रकार से ये 50 क्वेश्चन ऐसे थे जो आपकी एग्जाम में हॉर्टिकल्चर की जो अलग अलग एग्जाम होती है उसके अंदर आए हुए थे। और नेक्स्ट वीडियो में मैं अगले फिर 50 क्वेश्चन लेकर के आने वाला हूं। और यहाँ पर मेरा पूरा प्रयास है कि एक भी क्वेश्चन मैं मेरी तरफ से ऐड नहीं कर रहा हूँ, ना मैं क्वेश्चन ऐड कर रहा हूँ ना उनके ऑप्शन चेंज कर रहा हूँ। मैं as it is question use कर रहा हूँ जो आपकी एग्जाम में आए आए हुए हैं और आने वाली एग्जाम जो है हमारी उसके लिए बड़े महत्वपूर्ण है। तो अगले और क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।